इस मूवी में जो समय दिखाया गया है वो 1995 का है और आज की जनरेशन की सोच और उस समय जनरेशन की सोच, इन दोनों सोच को अगर कंपेयर करें तो दोनों एक जैसी ही है। जब वो अपने माँ बाप के साथ अपने लिए शादी के लिए लड़की देखने जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Dum Laga Ke Haisha मूवी की, जो 2015 में आई थी। फिलहाल ये मूवी देखने का मेरा बहुत अंदर से इच्छा हो रही थी कि कब इसको देखूँ। खैर ये मूवी मैंने देख ली, यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी, रेंट कर सकते हो, वहाँ से ले सकते हो। इसे डायरेक्ट और राइट एक ही इंसान ने किया है, शरद कटारिया ने। और इसके अंदर कास्ट है Bhumi Pednekar, Ayushmann Khurrana और Sanjay Mishra और बाकी अन्य कलाकार। कहानी बड़ी ही सिंपल है। एक लड़का है Prem, जिसे प्ले किया है Ayushmann Khurrana ने। वो अपने आर्थिक हालात के कारण बहुत परेशान है, चिड़चिड़ा भी है वो, इसमें ऐसा दिखाया भी गया है। तो अब उसकी उम्र हो चुकी है, माँ बाप उसके लिए लड़की देखने जाते हैं। तो अब Prem की तो इच्छा ऐसी है कि उसको ऐसी लड़की मिले जो पतली हो और उसके साथ वो सीना तान के चल सके। लेकिन वहाँ पर उसे मिलती है Sandhya, जिसे प्ले किया है Bhumi Pednekar ने, जो शरीर से काफ़ी मोटी है, तो उसको वो पसंद नहीं आती। लेकिन Prem के माँ बाप को वो लड़की बहुत पसंद आती है। पिता के धमकाने पर और ये कहने की भी लड़की ने बीएड कर रखी है, आने वाले टाइम में वो नौकरी लगेगी तो उसके घर के हालात सुधरेंगे, और ये वाला ताना मारने के भी कि Prem ने कौन सी डिग्री कर रखी है, <laughs> तो उससे तो एक दसवीं तक नहीं हुई, जो तू ख्वाब देख रहा है बहुत बड़े बड़े। तो इन सब के बाद वो अपने दबाव में आकर ना चाहते हुए भी वो Sandhya से शादी कर लेता है। लेकिन अब वो उसे अपने दिल के नज़दीक नहीं आने देता, मतलब कि दिल के दरवाजे उसके लिए वो खोलता नहीं है। Sandhya इसके लिए बहुत कोशिश करती है, वो बताना भी चाहती है कि वो उससे कितना प्यार करती है, लेकिन Prem तो इस बात से गुस्सा है और नाराज़ है कि उसके घर वालों ने उस पर दबाव डाल के Sandhya से उसकी शादी करवा दी। खैर एक दिन जब वो अपने दोस्त की शादी या पता नहीं मेहंदी होती है, वहाँ गया हुआ होता है, तो वहाँ पर ज़्यादा शराब पीने के कारण अपने दोस्त से लड़ाई कर लेता है, क्योंकि उसको लग रहा होता है कि Prem को कि उसका दोस्त अपने हो, उसकी होने वाली वाइफ की फ़ोटो इसलिए दिखा रहा है कि उसे वो जला सके, क्योंकि उसकी उसकी जो शादी है वो Sandhya जो एक मोटी भैंस से हो गई, वो ऐसा कुछ कह देता है वहाँ पे, और ये बात वो Sandhya सुन लेती है और दोनों के बीच में वहाँ कहाँ सुनी होती है। इसके बाद Sandhya घर छोड़ के चली जाती है और आखिर में उसके उसको वो तलाक के कागजात भेज भी भेज भी देती है। बट एज़ पर रूल कि भाई कोर्ट में उनको ये डिसाइड किया जाता है कि उनको लास्ट सिक्स मंथ यानी छः महीने अब एक साथ रहना होगा अगर उनको तलाक चाहिए, ताकि अब देख सकेंगे कि छः महीने में उनकी बात बन रही है नहीं बन रही है, बनती है तो अच्छी बात है, नहीं बनती है तो वो तलाक ले सकते हैं। तो अब इन छः महीनों में Prem को अब जानने का मौका मिलता है Sandhya को। पहले तो वो ऐसे होता है ना कि स्टार्टिंग में वो ना चाहते हुए मतलब उसके ऊपर दबाव था, लेकिन अब तो वो खुश था कि छः महीने बाद अलग हो जाएंगे, कुछ एक टाइम ही रहना जैसे तैसे काट लेते हैं। तो इस वक्त वो खुशी खुशी उसके साथ काटने की कोशिश करता है, तो इस वक्त उसे अच्छे से जानने का मौका मिलता है। और इसी बीच एक प्रतियोगिता होती है जिसमें अपनी वाइफ को अपनी पीठ के ऊपर ले जाकर एक दूसरे की मतलब शक्ति दिखानी होती है, ऐसा कुछ शक्ति प्रदर्शन होता है, जो भी होता है। तो इस दौरान ये सब चीज़ें होती हैं, ये घटनाएं होती हैं, तो Prem को Sandhya से प्यार हो जाता है और यही मूवी ख़त्म हो जाती है। इस मूवी की कहानी बहुत सुंदर है और अब ये कहना मुश्किल है कि इसकी जो कहानी है वो कितने लोगों पर असर डालने वाली है। क्या है ना कि कुछ लोगों की सोच, कुछ नहीं बहुत लोगों की सोच ऐसी कचरा हो गई है कि भाई उनको ऐसी वाइफ चाहिए कि जो सुंदर हो। और ये ज़्यादातर ये जो सोच हुई है वो मेरे अकॉर्डिंग बॉलीवुड वालों की तरफ से हुई है, क्योंकि बॉलीवुड वालों ने हमेशा अपनी मूवी के अंदर, ज़्यादातर मूवी आप देखोगे उसमें सुंदरता को बड़ी प्रायोरिटी दी गई है, जिससे लोगों के मन में ये बात तो घर कर गई है कि जो सुंदर है वो अच्छा है, वो सुशील है। लेकिन मैंने अपनी लाइफ में इसके विपरीत ही पाया है। अब ये बात बच्चों को समझाए कौन कि भाई जो सुंदर होता है वो ज़रूरी नहीं वो अच्छा होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि हर सुंदर लड़की ही ख़राब होती है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सुंदर लड़की या सुंदर लड़का वो ख़राब होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि भाई सुंदर लड़की ही अच्छी हो। तो ये बात बच्चों को समझाएगा कौन, जबकि उनके माँ बाप जब लड़की देखने जाते हैं तो उनकी मेन पॉइंट, मेन फोकस तो इसी चीज़ पे होता है कि लड़की के नैन नक्श अच्छे हों, लड़की लंबी हो, पतली हो, गोरा रंग हो, बाल लंबे हो। तो ये सोच तो वैसे ही माँ बाप की पहले ही रहती है, क्योंकि वो वो एज एक बहू लेके मार्केट में मतलब समाज में दिखाने के लिए लेके आते हैं, देखो कितनी सुंदर वो बहू लेके आए हैं। तो पहले उनके माँ बाप को भी अपनी सोच बदलनी पड़ेगी। देखो ऐसा नहीं है कि आपको कि हाँ हर किसी की नहीं होती, ज़्यादातर मैंने जितनी देखी हैं, मुझे काफ़ी सारी जो रिलेटिव्स के या फिर अपने दोस्तों के मैंने देखा है कि उनकी सोच क्या है, उनके माता पिता क्या सोच कर उनके लिए वो वाइफ ढूंढ के लेके आते हैं, उनकी शादी लड़की ढूंढ के लेके आते हैं, उनकी शादी उनसे कराते हैं। अब मैं ये डायलॉग मारूं कि सुंदरता उम्र बढ़ने के साथ ढल जाती है, तो देखो ये डायलॉग तो है नहीं, ये हकीकत है। और ये बात हर एक किसान, हर एक इंसान को पता होती है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है इंसान की सुंदरता भी बढ़ती जाती है, यानी घटती जाती है एक तरीके से। और एक टाइम आता है कि वो सुंदर जो है, जो उसका सुंदर चेहरा होता है वो नहीं रहता। तो ये बात पता होते हुए इंसान पता नहीं क्यों अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में उसे इम्प्लीमेंट नहीं करता, फिर भी वो उस सुंदर, उस सुंदरता के पीछे आकर्षित होकर उसके पीछे भागने लगता है। इस मूवी में एक्टिंग तो बहुत ज़बरदस्त की गई है। एक्टिंग के मामले में इसमें जो लैंग्वेज यूज़ की वो बहुत रियलिस्टिक रखी गई। सबसे खूबसूरत बात तो जो है वो बहुत रियलिस्टिक रखा गया है। कॉमेडी बहुत अच्छी है इस मूवी में।
बेशक ये मूवी बहुत लोगों ने देख रखी है, 2015 में आई हुई थी मूवी। अगर जिन्होंने देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आप क्या सोचते हैं इस मूवी के बारे में और आपकी राय क्या थी इससे पहले, क्या बदलाई बदली है या फिर कुछ लोगों की बदली जिनको आप जानते हो और जिन्होंने नहीं देखी है तो प्लीज़ इसे देखें, बहुत अच्छी मूवी है। मेरी तरफ से मैं इस मूवी को देना चाहूँगा eight out of ten star. Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।